By 2023 जो है न हर एक जुरिश्री आस्परेंट को एक बड़े क्वेशन के साथ छोड़के जा रहा है कि ये existing laws को पढ़े CRPC IPC evidence या फिर जो नए law pass हुए BSA, BN, SS and BSA इनको पढ़े आप law student है आप एक बाद बताइए No matter दोनों houses ने उस act, बिल को पास करके act बना दिया precedent में भी ascend दे दी है लेकिन क्या आज की rate में आप उन act से govern हो रहे हो नहीं क्योंकि enforceability अभी भी नहीं आई है अब point यह उठता है कि enforceability कितना है में आएगी देखे रातो रातो enforceability नहीं आदेगी हमने major laws को change किया that is criminal laws को और इतनी easily इतनी असानी से पूरे देश पर एक साथ apply करना is not easy task for the government as well हाली में एक speech में आमिक्षाजी ने एक चंडीकर में speech दिया जिसमें होने कहा है कि 24th December 2024 अग हम क्या करेंगे यूटी पर इन acts को apply करेंगे या क्योंकि यूटी जो होती है union territories वो central के अंदर आती है और जो बाकी है स्टेट है वो स्टेट गवर्मेंट के पास भी आते हैं तो पहले वो यूटी पर apply करेंगे क्यों क्यों क्योंकि central ने बनाया है तो पहले वो अपने अरिया पर उनको इंप्लिमेंट करके देखेंगे अब जो हमने डेट उन्होंने बॉली 24 इसको चलो हम लोग बहुत रिजिद्वी नहीं लेते हैं क्योंकि ऐसा हो सकता है उससे पहले ही वो इंप्लिमेंट करते हैं सिरकार फटाफट काम कर रही है हमें देखा कि फटाफट बिल पास हुए फटाफट उस परसें भी मिल गई और वह बिल्स्ट में वह आक्स भी बन लेकिन इससे हमें यह जरूर कंक्लूजन मिलता है कि ऐसा नहीं है कि अगले चार दिन बाद जो है यह चारो आक्स यह तीनों आक्स वह हमारे उपर enforceable भी हो जाएंगे तो जो स्टूडन्स डायलमा में है मैं उनको यह बता दू इस बेटर कि आप existing laws को पढ़ें जो आपने पढ़ ली हैं जिन्होंने नहीं पढ़ा है कभी भी CRPC IPC evidence नहीं पढ़ा है वह थोड़े समय के लि दो महिना देड़ महिना रुख जाओ अभी जब तक CPC पढ़ लो CPC पढ़ने में देड़ महिना लग जाएगा और उसके बाद आप अपनी criminal laws पर जंप करेगा और जिन्होंने पढ़ रखा है criminal law वह अपनी उन concepts को वही का वही रखें क्योंकि जो new laws आए हैं वह बिल्कुल स जो नई चीजों के एड-on करने की जरूरती उनको आड-on किया गया बस बाकि वही की वही चीज़ें अगर हम एविदेंस आकती बात करें तो जो भी ब्रिटिश से रिलेटर से उनको डिलीट किया गया है और जहां पर electronic evidences को डालने की जरूरती उनको डाला गया है एक दूबारा से महनत स्टूडेंस को ही नहीं बलकि अड्वोकेट्स को भी जर्जस को भी सधी को करनी पड़ेगी तो इसमें इतना टेंशन लने की जरूरत नहीं है तो in conclusion if I say कि आप existing laws को ही पढ़िये और जो new laws है उन्हें हमें shallow reading अभी देना पड़ेगा no matter हो इंफोस हुए है और नहीं हुए है तो shallow reading मतला कि उपरी knowledge होना बहुत जरूरी है क्योंकि that is important क्योंकि कुछ change हो रहा है तो हमें वो change का knowledge होना चाहिए that is expected from you aspirants ठीक है तो आप अपने existing laws laws पहरी stick करिये और उनको ही पढ़िये और जो new students है इन्होंने कभी भी नहीं पढ़ा वो अभी थोड़ा hold पर रखे चीज़ों को ठीक है और जो और जो अल्रेडी कई बार पढ़ चुके है वो थोड़ा सा उपरी reading आप और तीनों new acts की भी DJ